नोवेंबर महिनाथ निफ्टी 50 ने नवीन हाई बनोला तेवा सगयान असवाटला कि मार्केट सहज 20,000 चे टपपा पार करेल परन्तु तसका ही घड़ल ने निफ्टी मदे जवल पास 9 टक्कें चा करेक्शन पहला में आला अट्रहाजार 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 अट्र 1215 वर खालिया लेला है आज ही निफ्टी जवल पास 9 टक्के डाउन है अस अस्तना एक सेक्टर मात्र माघर घेल तयार नहीं है आणि आपला अल्टाइम हाई जवल ट्रेड करता है तैने आपला 16 वर्शन चाहाई तोड लेला है याच आर्था सपष्टा है कि या सेक्टर म अपला अल्टाइम हाई नुंदो लेला होता या सेक्टर ला जर फाइदा होत असेल तर ओगानेज या सेक्टर मदिल सर्वधिक वेटेज असलेला स्टॉक लाया चाहा फाइदा होना रजाए आणि यास मूल आज आपन एंटी पीसी या स्टॉक वर बोलना रहोत नमस्कार अपला परमी आ है अखेला अनि पैसा बनी चाहा स्टॉक वर बोलू काही या स्टॉक अनलिस सीरीज मदे आपला स्वागत या सीरीज मदे आपन स्टॉक सफंडामेंटल टेक्निकल आनलिसीस करतो है तुम्हाला महाईती साहे तुम्ही जर चैनल ला सब्सक्राइब केला ता पटकन पाऊ यात। बहारत सरकार कड माल शलीले कंपान हे कुण चार काटेगश्तल महारतन नवरतन मिनि रथ न एक अने मिनि रतन दोल या सर्व केटगरी कंपानी चाप्रोफिट नेट वर्थ वह अननुल टर्नो यांच और ठर लिलास्त या तिल महारतन कंपानी मंजे पाई क्राइटेरिया बंद जावा लागता ते मंजे नंबर एक भारत सरकर्ची अशी एंटीटी की जी आधी पासुन नवरत ना है नंबर दोन स्टॉक एक्षेंज वर लिस्टेड आए नंबर तीन गेला तीन वर्शान मदे कंपनी जा नेट प्रोफिट आफ्टर टाइक्स पास हजर कोटिन पेक्षा जासता है नंबर चार गेला तीन वर्शात कंपनी चा वार्शिक टन प्रोफिट प्रोफिट लिए प्लांड कमिशन के लेला है कंपनी ने पारंपरिक थर्मल, हाइडरो, नुकलियर पावर जन्दरेशन बरबर चाता अपारंपरिक स्त्रोत मंजेच रिन्योबल पावर जन्दरेशन मदे प्रवेश के लिला है ये नरे 10 वर्षात्र रिन्योबल एनर्जी कापिसिटी 60 गीगावट परिंदर नेड़ेचा कंपनी चा मानस है कंपनी चात सांगल्या कामगेरी साटी गेला काही महिनत सातत्याने विवित पुरोसकारन नी कंपनी चा गवरो करनता लेला है निफ्टी पीएसी इंडेक्स मेदे एन्टी पीसीला सगया जास्त मेंचे 17.100 टक के यवड़ा वेटे जाए माक्चा 5 वर्षात कंपनी ची सेल्स ग्रोध 10.1 टक के यवड़ी साए ओपरेटिंग प्रोफिट सुद्धा वड़ाता है पन कंपनी ची ओपरेटिंग प्रोफिट मार्जिन हे मात्रा माक्चा काही वर्षात कमी होतान दी साता है कंपनी चा profit before tax and net profit मदे ग्रोथ होताए कम्पनी चा नेट प्रोफिट कोविड चा आधी 14,000 कोटे होता जो आता 17,500 परंदे उन पोशलेला है कम्पनी चा EPS मदे सद्ध्या कमाली ची वाड धलेला है EPS 2021 सली 13.88, 2022, 2021 ला 15.9 आणी 2022 ला 17.20 होता या वर्षी 17.70 परंद जाउशक्तो कम्पनी चा नेट चांगला डिवीडें सुद्धा दिलेला है कम्पनी चा डिवीडेंट इल तीन पॉण 6.00 टक्के यहँडा है कम्पनी चा वखिंग कैपिटल रिक्वाइर्मेंट बाविस पॉण टीन दिूसान वरूण चाओधापन चार दियुशन वर आली लिया है ही सुद्धा एक जमी ची वाज़ा है कंपनी मदे एक कौन पंट एक टक्के स्टेक प्रमोटर्स चाहे जो 2020 पासुन जावर पा सार्खा चाहे फॉरें इन्वेस्टरस ने मातरा 2022 सली स्टेक वाड़ो लेला है आता कंपनी जा चार्ट पाऊया तद पुर्व एक गोष्ट लक्षत ग्या मित्रां नो चार्ट पाणने सेटी तुम्हें ट्रेडिंग व्यू सरके आप वापरत असल परंतु जास्ती चे फीचर वापरने सेटी याचे तुम्हाला पेड वर्जन गयावे लागते परंतु तुम्हें जार धन या डिस्काउंट ब्रोकर आप वापरत असल तो त्या तुम्हाला ट्रेडिंग व्यू चे पेड वर्जन अग्दी फुकडवापर देते याशिवाय धन चे इन्वेस्मेंट वर ट्रेडिंग सेटी वेग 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 आपायत आतीशे चांगली गुष्ट बंजे जर महिला ट्रेडर सा स्तित तो त्यानना ट्रेडिंग मदे धन वर पन्ना स्टक के डिसकाउंट सुद्धा दिला जातो पर लट के वर दहा रुपे प्रोफ्रेज लागते धन ची लिंक डिस्क्रिप्शन में दिली लाए तल नक्की बेड़्या तब पुन्ना इक दापला मूल विश्यकड़ी हुए तो चांगला पेकी स्ट्रॉंग दिसेता है कमपनी चा स्टॉक गेला का या ठोडन पसुन एकाच रेंज मदे ट्रेड करता है ती रेंज मंजे एक्षे 60 टेक्षे 55 श्टॉक ने ही रेंज सहा माच रोजी तोडलेली आए आता जर स्टॉक या रेंज चावर सस्टें जाला तर स्टॉक ये ता दिवसाल एक्षे 55 यानी मदिल पावर ग्रेड, ONGC, कोल इंडिया, भारत इलेक्ट्रोनिक्स, BPCL, IOCL, गेल यानना सुधा या रैली चा फाइदा होई जे स्टॉक्स ट्रेंडिंग मदे है, तैंची आपन जर खरीदी के लिकिवा, सेल के लिए तो तैजा फाइदा नक्की जहूँशक्तो याद सट्या में ट्रेंडिंग स्टॉक्स वर वीडियो बनो दास्तो अशिमाहिती तुमाल लवकरत लवकर मेलवी हा सांचा कायम उद्देश अस्तो त्या मोल चैनेल लग तुम ही सब्सक्राइब नक्की करा कमेंट मदे तुमाल जा स्टॉक्चा अनेलेसिस हावा सेल ताच नाव लिया तसे सगयात महत्वच्चा काम नक्की करा मंजे हाव वीडियो लाइक करनाचो सद्द सटी थामवया पहात रहा पैसा बाने